Study IQ PCS channel पर आपका स्वागत है। PCS up to date programme में जानेंगे भारत की ethanol blending पॉलिसी में अमेंडमेंट के बारे में। यूनियन Cabinet ने नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी 2018 में किए गए संशोधनों को स्वीकार कर लिया है। इन amendments के मुताबिक अब फ्यूल कंपनियों को petrol में 20 फीसदी ethanol की blending 2030 के बजाय 2025 से करनी होगी। 20 फीसदी ethanol blending की नीति 1 अप्रैल 2023 से लागू होने की उम्मीद है। गौरतलब है कि सरकार लंबे समय से two and four wheeler vehicles के लिए ethanol ब्लेंडेड petrol के इकोसिस्टम को लागू करने की तैयारी कर रही है। ethanol या एथिल अल्कोहल एक हाइड्रोकार्बन है जो जलने पर इंजन में हीट और पावर जनरेट करता है। हालांकि किसी व्हीकल को पावर करने के लिए petrol के मुकाबले ज्यादा ethanol की जरूरत होती है। नीति आयोग की समिति ethanol blending को लेकर एक व्यापक रिपोर्ट सौंप चुकी है। ऐसे व्हीकल जिस तकनीक से पूरी तरह से ethanol से चलते हैं, उस तकनीक को फ्लेक्स फ्यूल इंजन टेक्नोलॉजी कहा जाता है। यह तकनीक ब्राजील में बड़े स्तर पर लागू है। फ्लेक्स फ्यूल इंजन टेक्नोलॉजी वाले व्हीकल्स वर्तमान व्हीकल्स की तुलना में कॉस्टली हैं। ethanol petrol के मुकाबले पूरी तरह से जलता है, इसलिए इससे कार्बन मोनोऑक्साइड का एमिशन नहीं होता। लेकिन भारत में हुई टेस्टिंग के मुताबिक नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन में कोई कमी नहीं हुई है, जो कि एक प्रमुख पॉल्यूटेंट है। Institute for Energy Economics and Financial Analysis के मुताबिक भारत को 2025 तक अपना लक्ष्य पूरा करने के लिए जिस मात्रा में ethanol का उत्पादन करना होगा, वह पर्यावरण और आर्थिक लिहाज से महंगा साबित होगा।